Hello friends, कैसे हो आप सभी। इस वीडियो में आपको e cash के बारे में बताऊंगा कि बेसिकली e commerce में e cash क्या होता है। तो सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन देखते हैं। e cash को हम digital cash, e currency, e money, electronic cash, electronic currency, digital money, digital currency या cyber currency भी कहते हैं, जो एक ऐसे सिस्टम को रेफर करता है जिसका यूज़ करके कोई पर्सन किसी प्रोडक्ट या सर्विसेज के लिए सिक्योरली पे कर सकता है इलेक्ट्रॉनिकली वे में, जिसके लिए हमें किसी भी बैंक को मीडिएटर इन्वॉल्व करने की कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं होती। जब हम कोई ट्रांजैक्शन करते हैं या किसी को पैसे भेजते हैं या किसी से पैसे लेते हैं तो उस समय हमें किसी बैंक को इन्वॉल्व करने की रिक्वायरमेंट नहीं होती और इस वे में जो cash का ट्रांसफ़र होता है उसको हम digital cash कहते हैं। इसे हम इस तरीके से भी डिफाइन कर सकते हैं, the electronically representation of paper cash is known as e cash. Basically guys, जब हम नॉर्मल cash, जिसको हम फिजिकल cash भी कहते हैं, उसे इलेक्ट्रॉनिकली वे में रिप्रेजेंट कहते करते हैं तो इसको हम e cash कहते हैं। हम e cash it is a digital money product. एक ये digital money प्रोडक्ट होता है जो हमें एक ऐसा वे प्रोवाइड कराता है जिसका यूज़ करके हम किसी प्रोडक्ट या सर्विसेज के लिए पे कर सकते हैं, जिसके लिए हमें मनी को रिस्टोर करने की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। आपको अपने पास पैसे रखने की कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं होती है, आप digital वे में पेमेंट कर सकते हो। जैसे कि इसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं। सपोज that आपके कोई कज़न है जो आपसे काफ़ी दूर रहते हैं और उन्हें पैसे की ज़रूरत पड़ती है, तो आप जब क्या करते हो, आप अपने फ़ोन का यूज़ करते हो, उसमें फ़ोन पे का यूज़ करो, गूगल पे का यूज़ करो, वो आपके ऊपर डिपेंड है, और पैसे ट्रांसफ़र कर देते हो। तो इस वे में जो मनी ट्रांसफ़र होता है उसको हम e cash कहते हैं। आप e cash का यूज़ ऑनलाइन भी कर सकते हो, ऑफलाइन भी कर सकते हो। ऑफलाइन कैसे कर सकते हो? सपोज that आप किसी मॉल में शॉपिंग करने के लिए जाते हो, वहाँ पर आप अपने क्रेडिट कार्ड को स्वैप करके मनी देते हो, तो इस वे में जो cash होता है उसको हम e cash कहते हैं। इस इसके लिए आप जब कोई प्रोडक्ट खरीदते हो किसी मॉल से, आप फिजिकल वे में तो पेमेंट नहीं करते हो, आप इलेक्ट्रॉनिकली वे में पेमेंट करते हो, तो इसको हम e cash कहते हैं। e cash के कुछ एडवांटेज भी हैं, डिसएडवांटेज भी हैं। एडवांटेज में क्या है, आप क्विकली मनी को किसी को सेंड कर सकते हो, आप डिस्टेंस से मनी को सेंड कर सकते हो, आपका टाइम बचता है, टाइम सेविंग होती है। आपको e cash सिक्योरिटी प्रोवाइड कराता है कि सिक्योरली आप किसी के पास इसे सेंड कर सकते हो। इसके कुछ डिसएडवांटेज भी है। सपोज that आपके यहाँ पर नेटवर्क फैसिलिटी अच्छी नहीं है, तो आप उस समय अपने cash को ट्रांसफ़र नहीं कर पाओगे, तो ये इसका एक डिसएडवांटेज भी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो और e cash के बारे में कुछ समझ में आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपके लिए और भी ऐसी वीडियो बना सकूं। Thank you for watching.